तो गाइस, current affairs funda में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं आपके साथ अभिषेक शर्मा और आज के इस वीडियो सेशन में हम 22 मई तक के सभी इंपॉर्टेंट Current Affairs कवर करने वाले हैं। हमेशा की तरह आप इस वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा, आज भी आपको काफ़ी कुछ जानने के लिए मिलेगा। साथ ही गाइस, इस सेशन को शुरू करने से पहले आप सभी को बताना चाहूँगा, यदि आप हमारे daily current affairs PDF, weekly PDF, monthly PDF और हर महीने के banking and economic awareness PDF चाहते हैं तो Current Affairs Funda का वन ईयर मेंबरशिप प्लान आप ज्वाइन कर सकते हैं, जिसका लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में या फिर फर्स्ट कमेंट में मिल जाएगा। आपको बता दें, इस वन ईयर मेंबरशिप प्लान के तहत जितना भी हमारा PDF कंटेंट है वो हम आपको एक साल तक प्रोवाइड कराते हैं, जिसे आप डाउनलोड कर सकते हैं, प्रिंट आउट भी निकलवा सकते हैं। इसके लिए चाहे तो आप Current Affairs Funda ऐप को यूज़ कर सकते हैं या फिर अपने लैपटॉप या सिस्टम की मदद से वेब लॉगिन भी कर सकते हैं। और कोई भी एग्ज़ाम हो, बैंकिंग, SSC, Railway या फिर State पीसीएस, जहाँ पर भी Current Affairs या जनरल अवेयरनेस पूछे जाते हैं, सभी एग्जाम्स के लिए आपका ये PDF कंटेंट काफ़ी महत्वपूर्ण है। कोई भी अगर आपका डाउट है हमारे इस PDF कोर्स से संबंधित तो कमेंट बॉक्स में अवश्य लिखेगा। चलिए फिर करते हैं शुरुआत इस वीडियो सेशन की। सबसे पहले आज का क्वेश्चन देख लेते हैं, इसका आंसर आपको अभी कमेंट बॉक्स में करना है। How many members can the new parliament building seat in its Lok Sabha chambers? नए संसद भवन के लोकसभा कक्ष में कितने सदस्य बैठ सकते हैं? ऑप्शंस हैं 888, 300, 250 या फिर 543। जल्दी से आंसर कर दीजिए, फिर हम आगे बढ़ते हैं। और इसी तरह क्वेश्चन यदि आप प्रैक्टिस करना चाहते हैं Current Affairs से संबंधित, स्टैटिक जीके से संबंधित, तो Current Affairs Funda को टेलीग्राम पर जरूर ज्वाइन कर लीजिए। Current Affairs Funda नाम से हमारा टेलीग्राम चैनल है। When is the International Tea Day celebrated? अंतर्राष्ट्रीय चाय दिवस कब मनाया जाता है? ऑप्शंस आपके सामने हैं। सही आंसर ऑप्शन सी है, मई ट्वेंटी फर्स्ट। आपको जानना चाहिए, यूनाइटेड नेशंस जनरल असेंबली ने 21 मई का दिन इंटरनेशनल टी डे के तौर पर डिक्लेयर किया साल 2019 में। साल 2023 में इंटरनेशनल टी डे का थीम है the timeless journey of tea from ancient legends to global delight. आपको जानना चाहिए, भारत का असम राज्य टी गार्डन ऑफ इंडिया कहलाता है। जो टी बेवरेज है, जो चाय पेय है, ये कैमिलिया साइनेसिस प्लांट से तैयार होती है। आपको जानना चाहिए, टी का जो ओरिजिन है ये north east India, north Myanmar and south west China बताया जाता है। आपको जानना चाहिए, यदि हम वर्ल्ड के 4 बिगेस्ट टी प्रोड्यूसिंग कंट्रीज़ के नाम लें तो इनमें China, India, Kenya and Sri Lanka है, जिनका प्रोडक्शन टोटल वर्ल्ड के प्रोडक्शन का 75% है। साथ ही आपको जानना चाहिए, 21 मई को हम world day for cultural diversity for dialogue and development के तौर पर भी सेलिब्रेट करते हैं। 2023 में इस डे का थीम है protecting the diversity of cultural expressions is more important than ever.
Anti terrorism day is observed on May twenty first in India every year. It was on this day in which year that former Indian Prime Minister Rajiv Gandhi was assassinated? Bharat में हर साल हर साल 21 मई को आतंकवाद विरोधी दिवस मनाया जाता है। किस वर्ष इसी दिन भारत के पूर्व प्रधानमंत्री राजीव गांधी की हत्या हुई थी? ऑप्शंस आपके सामने हैं। सही आंसर ऑप्शन बी है 1991। आपको जाना चाहिए भारत में हम हर साल 21 मई को नेशनल एंटी टेररिज्म डे मनाते हैं। आपको बता दें 21 मई former Indian prime minister Rajiv Gandhi की डेथ एनिवर्सरी होती है। 21 मई 1991 को फॉर्मर पीएम राजीव गांधी को असैसिनेट कर दिया गया था जब ये कैंपेन कर रहे थे श्रीपेरुम्बुदूर तमिलनाडु में। एक साल बाद 1992 में वीपी सिंह की सरकार ने ये डिसाइड किया कि हम 21 मई को एंटी टेररिज्म डे मनाएंगे। What is the theme for 2023 International Day for Biological Diversity? जैविक विविधता के लिए 2023 अंतर्राष्ट्रीय दिवस का विषय क्या है? ऑप्शंस आपके सामने हैं और सही आंसर ऑप्शन डी है from agreement to action build back biodiversity. आपको जाना चाहिए International Day for Biological Diversity या आप सिंपली कहें वर्ल्ड बायोडाइवर्सिटी डे, ये 22 मई को मनाया जाता है और इस बार 2023 में इस डे का थीम है from agreement to action build back biodiversity. आपको जाना चाहिए दिसंबर 2022 में एक फ्रेमवर्क साइन किया गया था, इसका नाम है Kunming Montreal global biodiversity framework. तो इसमें कई सारे गोल्स सेट किए गए ताकि 2050 तक जो नेचर का जो आ, मतलब जो हम नेचर को अपना खोते जा रहे हैं, चाहे वो ग्रीन हाउस गैस से हो, पोल्यूशन से हो, उसमें रोकथाम आ सके और जो लॉस ऑफ नेचर है ये रिवर्स हो सके 2050 तक। Which state has launched patch reporting app? किस राज्य ने पैच रिपोर्टिंग ऐप लॉन्च किया है? ऑप्शंस आपके सामने है। सही आंसर ऑप्शन सी उत्तराखंड है। आपको जानना चाहिए उत्तराखंड के चीफ मिनिस्टर पुष्कर सिंह धामी ने एक मोबाइल ऐप लॉन्च की है जिससे उत्तराखंड की जो सड़क है ये पॉट होल फ्री हो सकती है, यानी कि गड्ढा मुक्त हो सकती हैं। इस ऐप का नाम है पैच रिपोर्टिंग ऐप। इसमें मोबाइल फ़ोन यूज़र्स जो भी पॉट होल्स हैं, जहाँ पर भी गड्ढे हुए हैं, उनकी पिक्चर्स क्लिक कर सकते हैं और इस ऐप पर अपलोड कर सकते हैं अपनी कंप्लेन के साथ। पब्लिक वर्क्स डिपार्टमेंट इन एप्लीकेशंस को देखेगा और इन पर कार्य करेगा, कार्रवाई करेगा जो भी पॉट होल्स हैं। इसमें आप अपनी कंप्लेन का जो आ, मतलब अपना स्टेटस भी चेक कर सकते हैं इस ऐप पर। उत्तराखंड की बात करें, कैपिटल है Dehradun, winter Gairsain summer. Chief minister Pushkar Singh Dhami है, गवर्नर है Gurmeet Singh. Which state has approved the first good governance regulations of India? किस राज्य ने भारत के पहले सुशासन विनियमों को मंजूरी दी है? ऑप्शंस आपके सामने हैं। सही आंसर ऑप्शन सी महाराष्ट्र।
आपको जाना चाहिए महाराष्ट्र के चीफ मिनिस्टर एकनाथ शिंदे ने देश के पहले गुड गवर्नेंस रेगुलेशंस को अप्रूव कर दिया है, जिसका मकसद है State एडमिनिस्ट्रेशन को और भी accountable, accessible, dynamic and transparent बनाना। इन रेगुलेशंस में एक सेपरेट सेल को भी फॉर्म किया जाना जो है निर्धारित किया गया है, जो कि क्लाइमेट चेंज से संबंधित होगा। क्लाइमेट चेंज के क्या इफेक्ट्स हैं उस पर एक्शन से संबंधित ये एक सेपरेट सेल बनाई जाएगी। महाराष्ट्र की बात करते हैं, चीफ मिनिस्टर एकनाथ शिंदे हैं, गवर्नर रमेश बैस हैं, कैपिटल मुंबई है। Which state has become the first state in India to send elderly people on pilgrimage by air under the Mukhyamantri Teerth Darshan Yojana? मुख्यमंत्री तीर्थ दर्शन योजना के तहत बुजुर्गों को हवाई यात्रा द्वारा तीर्थ पर भेजने वाला भारत का पहला राज्य कौन सा है? ऑप्शंस आपके सामने है। सही आंसर ऑप्शन डी है, मध्य प्रदेश। आपको जाना चाहिए मध्य प्रदेश भारत में पहला राज्य बन गया है जो बुजुर्ग लोगों को तीर्थ यात्रा पर भेज रहा है, वो भी हवाई यात्रा के थ्रू। किस स्कीम के तहत? मुख्यमंत्री तीर्थ दर्शन योजना के तहत। तो जो पहला जत्था है, जो फर्स्ट बैच है पिलग्रिम्स का, ये भोपाल एयरपोर्ट से प्रयागराज गया है उत्तर प्रदेश में। आपको बता दें ये जो स्कीम है मुख्यमंत्री तीर्थ दर्शन योजना, इसको 2012 में इंट्रोड्यूस किया गया था और अब तक स्पेशल ट्रेन्स चलाई जाती हैं जिनसे जो तीर्थ यात्री हैं वो ट्रैवल करते हैं। तो 7.80 लाख एल्डरली पर्सन अब तक इस यात्रा का, इस स्कीम का फ़ायदा ले चुके हैं। तो अब ये एयर के थ्रू हो रही है। मध्य प्रदेश की बात करते हैं, कैपिटल भोपाल है, चीफ मिनिस्टर शिवराज सिंह चौहान है, गवर्नर मंगूभाई सी पटेल हैं। Who laid the foundation stone of the permanent campus of the National Academy of Coastal Policing in Dwarka, Gujarat? Gujarat के द्वारका में तटीय पुलिसिंग की राष्ट्रीय अकादमी के स्थायी परिसर की आधारशिला किसने रखी है? ऑप्शंस आपके सामने है। सही आंसर ऑप्शन ए है, अमित शाह। आपको जाना चाहिए Union Home and Cooperation Minister Amit Shah, इन्होंने National Academy of Coastal Policing NACP इसके परमानेंट कैंपस की आधारशिला रखी है ओखा द्वारका गुजरात में। आपको बता दें ये एकेडमी 3000 सिक्योरिटी पर्सनल को ट्रेनिंग फैसिलिटीज़ प्रोवाइड कराएगा एक साल में। आपको जानना चाहिए National Academy of Coastal Policing जो कि देश का फर्स्ट नेवल एकेडमी है, इसको 2018 में इस्टेब्लिश किया गया था ताकि 9 coastal states, 5 union territories as well as central police forces में जो मैरीन पुलिस है उनको इंटेंसिव ट्रेनिंग प्रोवाइड की जा सके। साथ ही आपको जानना चाहिए अमित शाह ने 5 कोस्टल आउटपोस्ट ऑफ बीएसएफ इनको भी इनॉग्रेट किया है जाको कोस्ट कच्छ डिस्ट्रिक्ट में, और 1 आउटपोस्ट टावर भी इनॉग्रेट किया है लखपटवारी सर क्रीक एरिया कच्छ डिस्ट्रिक्ट में।
What deadline has the Supreme Court of India given market regulator the Securities and Exchange Board of India SEBI to complete its investigation into the Hindenburg Adani Group allegations? Hindenburg Adani समूह के आरोपों की जांच पूरी करने के लिए भारत के सर्वोच्च न्यायालय ने बाजार नियामक भारतीय प्रतिभूति और विनिमय बोर्ड यानी कि सेबी को क्या समय सीमा दी है? सही आंसर ऑप्शन डी है फोर्टीन अगस्त। आपको जानना चाहिए सुप्रीम कोर्ट ने Securities and Exchange Board of India यानी कि सेबी को चौदह अगस्त, इसी साल चौदह अगस्त तक का समय दिया है कि जो हिंडनबर्ग रिपोर्ट में अडानी ग्रुप के खिलाफ जो एलिगेशंस लगाए गए हैं अकाउंटिंग फ्रॉड से संबंधित, स्टॉक मैनिपुलेशन से संबंधित, उनकी जांच आप पूरी कीजिए चौदह अगस्त तक। साथ ही आपको ये भी जानना चाहिए एक कमेटी और है, ये तो सेबी कर रही है छानबीन, एक सुप्रीम कोर्ट द्वारा अपॉइंटेड सिक्स मेंबर पैनल रहा अभय मनोहर सापरे, तो इन्होंने भी इन इन्हें भी ये दायित्व दिया गया था कि आप ये जो एलिगेशन हैं हिंडनबर्ग के, इनकी इनको देखें कि क्या ये बात सही है, क्या क्या बातें निकल कर आती हैं। तो इन्होंने ये कहा है सुप्रीम कोर्ट में अपने जवाब में कि इस स्टेज पर अभी अडानी ग्रुप कंपनी के खिलाफ कोई भी एलिगेशन प्रूफ नहीं किया जा सकता। इस कमेटी को हेड कर रहे हैं अभय मनोहर सापरे और इसमें के वी कामत हैं, ओ पी भट्ट हैं, नंदन नीलेकानी हैं, जे पी देवधर हैं और सोमशेखर सुंदर सेन भी हैं। Sundar Sen. According to the United Nations, which five year period will be the warmest ever recorded on the planet? संयुक्त राष्ट्र के अनुसार कौन सी पाँच वर्ष की अवधि पृथ्वी पर दर्ज की गई अब तक की सबसे गर्म अवधि होगी? ऑप्शंस आपके सामने है। सही आंसर ऑप्शन डी होगा 2023 टू 2027। आपको जानना चाहिए यूनाइटेड नेशंस ने वार्न किया है कि नेक्स्ट फाइव ईयर्स जो हैं ये वार्मेस्ट पीरियड हो सकता है अब तक का। आपको बता दें यूनाइटेड नेशंस की वर्ल्ड मेट्रोलॉजिकल ऑर्गेनाइजेशन ने ये कहा है कि एल नीनो और ग्रीन हाउस गैसेस का जो कंबाइंड इफेक्ट है ये टेम्परेचर को काफ़ी बढ़ा देगा आने वाले सालों में। इसमें बताया गया है कि जो ग्लोबल टेम्परेचर है ये 1.5 डिग्री सेल्सियस को सरपास कर सकता है 2027 तक। साथ ही ये भी बताया गया है कि अगले पाँच सालों में एक साल तो ऐसा होगा जहाँ पर 98 परसेंट मतलब इन्होंने कहा है कि मतलब एक साल तो ऐसा होगा, अगले पाँच सालों में एक साल ऐसा होगा जो कि मतलब वार्मेस्ट होगा अब तक का, ठीक है, ऐसा रिकॉर्ड बन सकता है, ऐसा अट्ठानवे प्रतिशत चांसेस हैं। और ये भी कहा है कि 2023 से 2027 तक का जो पीरियड है ये वार्मेस्ट रहने वाला है, warmest ever. Hottest eight year हमने देखे अब तक 2015 से 2022 तक, लेकिन अब बताया गया जो आगे साल होंगे इससे भी गर्म होने वाले हैं। 2015 का पेरिस एग्रीमेंट तो आप सभी जानते हैं, जहाँ पर कंट्रीज़ ने एग्री किया था कि जो ग्लोबल वार्मिंग है उसको हम टू डिग्री सेल्सियस से जो है बिलो रखेंगे और हो सके तो 1.5 सेल्सियस तक रखेंगे। ग्लोबल मीन टेम्परेचर जो है 2022 में 1.15 सेल्सियस रहा है।
डब्ल्यू एम ओ की बात करते हैं, फॉर्मेशन 23 मार्च 1950, मेंबर एक सौ तिरानवे है, हेडक्वार्टर्स जिनेवा स्विट्जरलैंड में है, सेक्रेटरी जनरल पेटरी तालास हैं और इसकी पेरेंट ऑर्गेनाइजेशन है United Nations Economic and Social Council. Duroflex Private Limited has signed which cricketer as its brand ambassador? Duroflex Private Limited ने किस क्रिकेटर को अपना ब्रांड एम्बेसडर बनाया है? ऑप्शंस आपके सामने हैं, सही answer option A Virat Kohli. आपको जानना चाहिए ड्यूरोफ्लेक्स प्राइवेट लिमिटेड जो कि एक mattress and sleep products maker है, इसने विराट कोहली को अपना ब्रांड एम्बेसडर बनाया है। साथ ही आपको ये भी जानना चाहिए विराट कोहली ने ट्रायन के साथ पार्टनरशिप में वन एट फिटनेस ऐप लॉन्च की है जो कि आपके लिए आपकी जो वर्कआउट है वो सेट करके देती है। कैंपस एक्टिववियर ने अनाउंस किया है कि हम क्रिकेटर उमरान मलिक को साइन कर रहे हैं अपनी नाइट्रोफ्लाई रेंज के लिए। साथ ही मैरिको का जो निहार शांति अमला है इसने भी आलिया भट्ट को अपना ब्रांड एम्बेसडर नियुक्त किया है। Indian Science Forum has organised the annual science fiesta in which city? Indian Science Forum ने किस शहर में वार्षिक विज्ञान पर्व का आयोजन किया है? ऑप्शंस आपके सामने, सही आंसर ऑप्शन ए है मस्कट ओमान। देखिए इंडियन साइंस फोरम इसने इंडियन सोशल क्लब ओमान के साथ मिलकर एक एनुअल साइंस फिस्टा ऑर्गेनाइज किया है Al Hail campus of the National University of Science and Technology Muscat Oman. आपको बता दें इंडियन साइंटिस्ट, जाने माने इंडियन साइंटिस्ट माइलस्वामी अन्नादुरई, इन्हें मून मैन ऑफ इंडिया भी कहते हैं, इसलिए मैंने ये, ये वाला जो पूरा पैराग्राफ है इंक्लूड किया इसमें ताकि आपको ये पता चल सके कि मून मैन ऑफ इंडिया भी है एक मलिस्वामी अन्नादुरई, ठीक है। और इससे पहले ये बेंगलुरु में Indian Space Research Organisation satellite centre के डायरेक्टर भी रह चुके हैं, इनको बोलते हैं मून मैन ऑफ इंडिया। तो ये भी इस इवेंट में मौजूद रहे इस इंडियन साइंस फोरम में। Which country will observe 2025 as special tourism year? कौन सा देश 2025 को विशेष पर्यटन वर्ष के रूप में मनाएगा? सही आंसर ऑप्शन बी नेपाल है। आपको जानना चाहिए जो ट्वेंटी एटीज़ विक्रम संवत का जो पूरा डेकेड रहने वाला है उसको नाप नेपाल जो है विजिट नेपाल डिकेट के रूप में मनाएगा। साथ ही 2025 को स्पेशल ईयर फॉर टूरिज्म के रूप में मनाएगा, ऐसा अनाउंस किया है प्रेसिडेंट ऑफ नेपाल रामचंद्र पौडेल ने। नेपाल की बात करते हैं, कैपिटल काठमांडू है, प्राइम मिनिस्टर पुष्प कमल दहल प्रचंड है, करेंसी है Nepalese rupee. Where did the Saudi cadets arrive for their first ever training with the Indian Navy? भारतीय नौसेना के साथ अपने पहले प्रशिक्षण के लिए सऊदी कैडेट कहाँ पहुँचे? सही आंसर ऑप्शन ए कोची है। आपको जानना चाहिए इंडियन नेवी और the Royal Saudi Naval Force के बीच में कोऑपरेशन को बढ़ाने के लिए जो रॉयल सऊदी नेवल फोर्स के कैडेट्स हैं ये भारत में रहने वाले हैं, अगले 24 दिनों में ट्रेनिंग की जाएगी यहाँ पर। तो King Fahd Naval Academy Saudi Arab, यहाँ से 55 कैडेट्स कोची जो कि इंडिया की सदर्न नेवल कमांड का हेडक्वार्टर्स है, यहाँ पर पहुँचे हैं इस फर्स्ट एवर ट्रेनिंग के लिए इंडियन नेवी के साथ।
Who won the men's individual compound section gold medal at Archery World Cup Stage 2 in Shanghai? Shanghai में तीरंदाजी विश्व कप स्टेज 2 में पुरुषों के व्यक्तिगत कंपाउंड सेक्शन में स्वर्ण पदक किसने जीता है? ऑप्शंस आपके सामने हैं। सही आंसर ऑप्शन डी है प्रथमेश जावकर। देखिए archery world cup stage 2 ये शंघाई चाइना में हुआ है। यहाँ पर इंडियन आर्चर प्रथमेश जावकर, इन्होंने वर्ल्ड नंबर 1 माइक सोसेसर, माइक स्क्लोसर इनको हरा दिया है, नीदरलैंड्स के हैं, और अपन और गोल्ड मेडल यहाँ पर जीता इन्होंने मेंस इंडिविजुअल कंपाउंड सेक्शन में। आपको जाना चाहिए नॉन ओलंपिक कंपाउंड सेक्शन में भारत ने गोल्ड मेडल जीता है, दो गोल्ड मेडल जीते हैं। एक तो जीता है इन्होंने ज्योति सुरेखा वेन्नम और ओजस डियोटेल ने, और इन दोनों ने अभी जो एंटलिया में हुआ था ना लास्ट मंथ ये आर्चरी वर्ल्ड कप, इसमें भी जीता था। अच्छा, साथ ही शीतल एंड राकेश, इन्होंने मिक्स टीम ड्यू में भी गोल्ड मेडल जीता है। तो दो गोल्ड हो गए, एक तो ऊपर वाला हो गया ज्योति सुरेखा वाला और एक ये शीतल एंड राकेश वाला, दो गोल्ड ही हो गए। अवनीत कौर ने ब्रॉन्ज मेडल जीता है विमेंस इंडिविजुअल कंपाउंड कैटेगरी में। ठीक है, तो ये पूरा आपको जाना चाहिए। अच्छा, तीन गोल्ड हो गए ना, माफ़ कीजिएगा, एक गोल्ड तो शीतल एंड राकेश वाला ये हो गया और दो गोल्ड ऊपर ये हो गए। The RBI board approved the transfer of what amount as surplus to the central government. Uh, एक मिनट माफ़ करना, मैं खुद कंफ्यूज हो गया इसमें। देखिए तीन गोल्ड जीते हैं ना, एक गोल्ड तो हो गया प्रथमेश जावकर का इंडिविजुअल, एक हो गया ज्योति सुरेखा और ओजस, इन दोनों का, एक गोल्ड हो गया शीतल एंड राकेश का। ठीक है, तो ये तीन गोल्ड जीते हैं यहाँ पर। The RBI the RBI board approve the transfer of what amount as surplus to the central government for the accounting year 2022-23। RBI board ने लेखा वर्ष 2022-23 के लिए केंद्र सरकार को अधिशेष के रूप में कितनी राशि के हस्तांतरण को मंजूरी दी है? ऑप्शंस आपके सामने हैं। सही आंसर ऑप्शन ए है 87,416 करोड़ रुपए। काफ़ी महत्वपूर्ण क्वेश्चन। देखिए central board of directors of Reserve Bank of India, इनकी एक मीटिंग हुई है, 602वीं मीटिंग रही है, 19 मई को हुई है मुंबई में, under the chairmanship of Shaktikanta Das जो कि आरबीआई गवर्नर हैं। इन बोर्ड ने एक फैसले को अप्रूव किया है कि हम 87,416 करोड़ रुपए सरप्लस के तौर पर सेंट्रल गवर्नमेंट को ट्रांसफ़र करेंगे अकाउंटिंग ईयर 2022-23 के लिए। और जो कंटिजेंसी रिस्क बफर है ये 6% रहने वाला है। देखिए आप सभी जानते हैं आरबीआई कमाई करती है और ख़र्चा भी करती है, तो खर्चा तो जैसे नोट छापने में होता है और जो अपना स्टाफ है उसको भी पे करना होता है, इस तरह के खर्चे रहते हैं।
और अर्निंग भी कई अर्निंग के भी कई तरह के साधन हैं, ठीक है। और तो अब क्या होता है, जैसे अपने खर्चे निकाल लिए आरबीआई ने, उसके बाद जो पैसा बचता है आरबीआई का तो वो सेंट्रल गवर्नमेंट को जो है ट्रांसफ़र कर देती है, उसे बोलते हैं सरप्लस। अपनी जो नीड्स हैं उसके बाद जो पैसा बचता है वो सेंट्रल गवर्नमेंट को दे देती है, उसको बोलते हैं सरप्लस। तो सतासी हज़ार चार सौ सोलह करोड़ रुपये देगी। अच्छा, अब कभी-कभी ऐसा भी हो सकता है कि कुछ अनफोर्सिन इवेंट्स हो जाएं, ठीक है, इंडियन इकोनॉमी काफ़ी ख़तरे में आ जाए, इस तरह का भी कुछ हो सकता है। तो उसके लिए आरबीआई क्या करती है, कंटीजेंसी रिस्क बफर रखती है। बफर से पता चल रहा है ना, कुछ पैसा रखती है अपने पास, ठीक है, तो उसको बोला जाता है कंटीजेंसी रिस्क बफर, यानी कि सिक्स परसेंट जो है अपने पास रख लेती है। यहाँ पर आप देख भी सकते हैं contingency risk buffer is the country saving for a rainy day, यानी कि फाइनेंशियल स्टेबिलिटी क्राइसिस के लिए, which has been concisely maintained with RBI in view of its role as lender of last resort. What was the total profit of public sector banks in 2022-23? 2022-23 में सार्वजनिक क्षेत्र के बैंकों का कुल लाभ कितना था? ऑप्शंस आपके सामने, सही आंसर ऑप्शन सी है एक लाख चार हज़ार छः सौ उनचास करोड़ रुपीस। देखिए पब्लिक सेक्टर बैंक्स का जो क्यूमुलेटिव प्रॉफिट है ये एक लाख करोड़ रुपए के मार्क को क्रॉस कर गया है फाइनेंशियल ईयर जो कि मार्च 2023 में एंड हुआ है, और State Bank ऑफ इंडिया इसमें लीडर रहा है। आपको बता दें 2017-18 में जो पब्लिक सेक्टर बैंक्स इन्होंने पिचासी हज़ार तीन सौ नब्बे करोड़ का नेट लॉस जो है दर्ज किया था, लेकिन अब 2022-23 में एक लाख चार हज़ार छः सौ उनचास करोड़ रुपए का प्रॉफिट इन्होंने टच किया है। बारह पब्लिक सेक्टर बैंक्स ने 57% का इंक्रीज़ देखा है टोटल प्रॉफिट में। 2021-22 में छियासठ हज़ार पाँच सौ उनतालीस करोड़ रुपए का प्रॉफिट था। अगर हम परसेंटेज टर्म्स में बात करें तो Pune based Maharashtra bank of Maharashtra इसका हाईएस्ट नेट प्रॉफिट ग्रोथ रही है 126% की, ठीक है, यानी कि 2602 करोड़ रुपए। उसके बाद फिर यूको बैंक है, फिर बैंक ऑफ बड़ौदा है। यदि हम एब्सोल्यूट टर्म में बात करें तो एसबीआई का जो एनुअल प्रॉफिट है सबसे ज़्यादा रहा है 2022-23 में पचास हज़ार दो सौ बत्तीस करोड़ रुपए, पिछले फाइनेंशियल ईयर से 59% ज़्यादा। पीएनबी के अलावा जितने भी पब्लिक सेक्टर बैंक्स हैं इनका जो, जो एनुअल जो इनका जो प्रॉफिट है वो मतलब प्रॉफिट ही हुआ इनको, इंक्रीज देखने के मिला इनके प्रॉफिट में। पंजाब नेशनल बैंक में डिक्लाइन हुआ है, ठीक है, 27% का डिक्लाइन हुआ है एनुअल नेट प्रॉफिट में, क्योंकि 2021-22 में तीन हज़ार चार सौ सत्तावन करोड़ रुपए एनुअल प्रॉफिट था और अब कितना रहा दो हज़ार बाईस तेईस में इनका दो हज़ार पाँच सौ सात करोड़। अच्छा, अब ऐसे पब्लिक सेक्टर बैंक जिनका एनुअल प्रॉफिट दस हज़ार करोड़ से ज़्यादा करा, ये बैंक ऑफ बड़ौदा है और केनरा बैंक है।
Which company has launched a unique health cover and other products in partnership with Indel Money Limited? किस कंपनी ने इंडेल मनी लिमिटेड के साथ साझेदारी में एक स्वास्थ्य कवर और अन्य उत्पाद लॉन्च किए हैं? सही आंसर ऑप्शन डी है मेडीबडी। देखिए मेडीबडी जो कि डिजिटल हेल्थ केयर प्लेटफॉर्म है, इसने एक यूनिक हेल्थ कवर और भी कई सारे प्रोडक्ट्स लॉन्च किए हैं इंडेल मनी लिमिटेड के साथ पार्टनरशिप में, जो कि एक गोल्ड लोन एनबीएफसी है। तो इस पार्टनरशिप के तहत जो इंडेल मनी के जो gold Indel Money gold customers जो हैं उनको कई तरह की हेल्थ केयर सर्विसेज प्रोवाइड की जाएंगी, जिसमें आप unlimited general physician consultation, health checkups, lab benefits एक हज़ार रुपये तक के प्राप्त कर सकते हैं। फ्री डिलीवरी ऑफ मेडिसिन भी प्रोवाइड की जाएंगी इसमें मेडीबडी के द्वारा। किसको? जो इंडेल मनी के गोल्ड कस्टमर्स हैं। Which company has elevated Bhavish Gupta as chief operating officer and president? किस कंपनी ने भावेश गुप्ता को मुख्य परिचालन अधिकारी और अध्यक्ष नियुक्त किया है? सही आंसर ऑप्शन बी पेटीएम है। आपको जानना चाहिए पेटीएम के ओनर है वन नाइन सेवन कम्युनिकेशंस लिमिटेड। तो इन्होंने भावेश गुप्ता को कंपनी का chief operating officer and president नियुक्त किया है। आपको बता दें जो फिस्कल ईयर ट्वेंटी थ्री रहा, इसमें पेटीएम का जो रेवेन्यू है ये सिक्सटी वन परसेंट बढ़ा है ईयर ऑन ईयर बेसिस पर, सात हज़ार नौ सौ नब्बे करोड़। इस तरह से इंडिया की highest earning new age company बनी है। Which senior advocate along with Justice Prashant Kumar Mishra has been sworn in as Supreme Court judge recently? न्यायमूर्ति प्रशांत कुमार मिश्रा और अन्य और किस अन्य वरिष्ठ अधिवक्ता ने हाल ही में सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीश के रूप में नियुक्त में शपथ ली है? ऑप्शंस आपके सामने है। सही आंसर ऑप्शन डी है के वी विश्वनाथन। अच्छा, यहाँ पर ये जानेगा जो देखिए जो ये है ना, which senior advocate along with Justice Prashant Kumar Mishra has been, ना कि हैव बीन। जब अलोंग विद यूज होता है तो आप सिंगल वर्ब यूज करते हैं, हैज़ बीन, ठीक है, ना कि हैव बीन। देखिए जस्टिस प्रशांत कुमार मिश्रा और सीनियर एडवोकेट के वी विश्वनाथन, अब यहाँ पर एंड से जुड़ा है इसलिए हैव आया। अगर यहाँ पर अलोंग विद होता justice Prashant Kumar Mishra along with K V Viswanathan, तब आप उसके बाद हैज़ बीन यूज़ करते, क्योंकि जो फर्स्ट पर्सन है उसके हिसाब से वर्ब लगती है। तो देखिए जस्टिस प्रशांत कुमार मिश्रा और के वी विश्वनाथन ये सुप्रीम कोर्ट के जजेस के तौर पर नियुक्त किए गए हैं। इन्होंने शपथ ली है। इनके नाम जो चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया हैं डी वाई चंद्रचूड़, इनके द्वारा इनके नेतृत्व वाले सुप्रीम कोर्ट कॉलेजियम ने रिकमेंड किए थे सेंट्रल को। साथ ही आपको बता दें जो सुप्रीम कोर्ट में जो सैंक्शनड स्ट्रेंथ है जजेस की थर्टी फोर है, लेकिन फ़िलहाल थर्टी टू के साथ फंक्शनिंग कर रही है सुप्रीम कोर्ट, क्योंकि हाल ही में दिनेश माहेश्वरी और एम आर शाह इनका रिटायरमेंट हुआ है। तो ये दो सुप्रीम कोर्ट जजेस रहे, इनका रिटायरमेंट हुआ, इसलिए अब बत्तीस जो है टोटल स्ट्रेंथ है फिलहाल। मैक्सिमम कितनी आ सकती है? Thirty four.
प्रीवियस असाइनमेंट क्वेश्चन के आंसर देखेंगे। Who is the CEO of Walmart? Doug McMillon. Which city this year is hosting the G7 summit? Hiroshima, Japan. 32nd summit of the Arab League held in which city? Jeddah, Saudi Arab. Indian pharmaceutical industry to reach 130 billion US dollars by which year? 2030. Chief of the Defense Staff General Anil Chauhan participated in the Indo-Pacific Security Dialogue in which country? US. और आप में से कई स्टूडेंट्स ने बिल्कुल सही आंसर किया है। इसी तरह से आप पार्टिसिपेट करते रहिए। यूपीपीसीएस एग्जाम में पूछे गए हम कुछ क्वेश्चंस देख रहे थे, तो कुछ बेसिक से क्वेश्चन है जो कोई भी एग्जाम वहाँ पर पूछे ले जाते हैं, रिपीट होते रहते हैं। यहाँ पर पूछा है कि नॉन कन्वेंशनल एनर्जी सोर्स कौन सा है, तो ये होगा रिन्यूएबल। एक्चुअली कई बार कन्फ्यूजन होता है इसमें, आप पढ़ के भी जाते हैं पर तब भी कन्फ्यूजन हो जाता है कि नॉन कन्वेंशनल और कन्वेंशनल। जब नॉन कन्वेंशनल लिखा होगा तब आप सिंपल लेंगे रिन्यूएबल, और जब कन्वेंशनल लिखा होगा तब आप लेंगे नॉन रिन्यूएबल। ठीक है, उल्टा कर देंगे। नॉन कन्वेंशनल माने कि यानी कि renewable sources, wind energy, hydro energy, solar energy. और अगर लिखा हुआ कन्वेंशनल तो आप क्या कर देंगे नॉन रिन्यूएबल। ठीक है, ozone layer absorbing ultraviolet radiation exist in which of the atmospheric layer. तो ओजोन लेयर किस में होती है आप सभी जानते हैं, स्ट्रेटोस्फीयर में। आज के असाइनमेंट क्वेश्चन देखेंगे। The Kiru hydro electric power project is being built in which state और UT? Who was the first Indian leader to be accorded a state visit in Washington by the US president? Which Indian minister inaugurated the Indian Pavilion at the Marché du Film, Film Market at the Cannes Film Festival? What is the number of Sustainable Development Goals in the 2030 Agenda for Sustainable Development? Which 193 UN member countries had adopted in 2015? Which minister, which ministerial portfolio does Kiren Rijiju now hold after being transferred from the law ministry charge in recent rejig by the central government? तो इन पांचों क्वेश्चन के आंसर आप कमेंट बॉक्स में दीजिएगा। यदि आपको एक क्वेश्चन का आंसर भी आता है तो भी आप हमें कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। साथ ही Current Affairs Funda को आप टेलीग्राम पर भी ज्वाइन कर सकते हैं। यहाँ पर रेगुलर वीडियो अपडेट्स और करंट क्विजेस हम आप सभी के लिए डालते रहते हैं। साथ ही डिस्कशन ग्रुप में आप किसी भी क्वेश्चन का सोल्यूशन पा सकते हैं। दोस्तों, यहाँ पर हमारे Current Affairs की प्लेलिस्ट दी गई है, इसको आप जरूर देखें। अपने दोस्तों के साथ, फेलो एस्पिरेंट के साथ हमारे Current Affairs को शेयर जरूर करें। आज का ये सेशन आपको कैसा लगा कमेंट बॉक्स में अवश्य बताइएगा। Thank you guys.